नमस्कार मित्रों, स्वागत है आपका अनअकैडमी के इस इंद्रधनुष प्लेटफॉर्म पर। और ये हमारा जो नया सेगमेंट स्टार्ट हो रहा है, जिसमें वीडियो के माध्यम से आपको पांच मिनट में एक टॉपिक पर चर्चा होगी, एक टॉपिक समझाया जाएगा, उसके सब्जेक्टिव जितने क्वेश्चन या पर्पज बनते हैं उनको लिया जाएगा और उस पर डिस्कस कर लिया जाएगा पांच मिनट के अंदर अंदर। तो ये जो टॉपिक रहेगा आपके सामने स्क्रीन पे लिखा हुआ है आज का, दिशा तथा दूरी। ये अब सेगमेंट हमारा पर डे आता रहेगा आप लोगों को पांच पांच मिनट के लिए, थोड़े थोड़े समय के लिए, क्योंकि बच्चे थोड़े थोड़े में ज्यादा चीजें सीखना चाहते हैं, तो उसको पर्पज को पूरा करने के लिए ये सेगमेंट बनाया जा रहा है। तो आइए शुरू करते हैं आज के टॉपिक को। और आज का टॉपिक है दिशा दूरी। देखो प्यारे बच्चों, हम जिस चीज से घिरे हुए हैं ना, या हमारे चारों ओर क्या है अगर कोई पूछे तो हमारे चारों ओर दिशा ही है। इसीलिए हमें जब कोई भी वस्त्र नहीं पड़ते तो उसको कहते हैं दिगंबर, यानी दिशाएं ही जिनका अंबर हो, क्योंकि हमारे चारों ओर हम जिससे घिरे हुए हैं वो है दिशा। दिशा कितनी प्रकार की होती है अगर इसका डिस्कस हो तो दिशा मुख्यतः चार प्रकार की होती है और चार आपकी उप दिशाएं होती हैं। ऊपर कौन सी दिशा होती है? उत्तर। ऊपर हो गई उत्तर, ऊपर हो गई उत्तर, याद कर लीजिएगा, ऊपर है उत्तर, ऊ से ऊपर, ऊ से उत्तर, उत्तर को नॉर्थ कहते हैं। उत्तर ऊपर तो नीचे दक्षिण, ऊपर उत्तर तो नीचे दक्षिण, दक्षिण को साउथ बोलते हैं। अब आप बच्चों, प्यारे बच्चों, पूजा किस हाथ से करते हो तो आप तुरंत बताओगे सर हम तो दाहिने हाथ से पूजा करते हैं। पूजा किस हाथ से करते हो? दाहिने हाथ से करते हो। तो दाहिने हाथ पर आपकी पूर्व दिशा है, दाहिने हाथ पर आपकी पूर्व दिशा है और बाएं हाथ पर आपकी पश्चिम दिशा है। प्यारे बच्चों, दिशाओं को ये आप हमेशा मानचित्र मैप में हमेशा इसी तरह का देखते हैं। ऊपर हमेशा कश्मीर दिखता है, ऊपर हमेशा उत्तरी ध्रुव दिखता है। सर ऊपर तमिलनाडु क्यों नहीं दिखता? उसका रीजन है क्योंकि मानचित्र का मानक यह है कि ऊपर दिशा उत्तर रखो, दाएं हाथ पे पूरब, बाएं हाथ पे पश्चिम, नीचे की ओर दक्षिण। अच्छा, दो दिशाओं के बीच में घिरी हुई दिशा भी आपकी दिशाएं कहलाती हैं, जो कि उप दिशाएं होती हैं। जैसे उत्तर और पूरब के बीच में उत्तर पूर्व होगा, या इसे पूर्वोत्तर भी बोला जाता है, है ना, अंग्रेजी में इसके लिए नॉर्थ ईस्ट। इसी तरह उत्तर और पश्चिम के बीच में उत्तर पश्चिम होगा, या इसे पश्चिमोत्तर भी कहते हैं, अंग्रेजी में नॉर्थ वेस्ट। इसी तरह से दक्षिण और पूरब के बीच में दक्षिण पूर्व हो गया, या इसे पूर्व दक्षिण भी बोलते हैं, अंग्रेजी भाषा में साउथ ईस्ट। इसी तरह से दक्षिण और पश्चिम में दक्षिण पश्चिम होगा, या इसे पश्चिम दक्षिण भी बोलते हैं, अंग्रेजी में साउथ वेस्ट। तो ये आपकी चार मेन Direction, चार सब Direction और कुल डायरेक्शनों की संख्या कितनी हो गई? आठ। अब दिशा और दूरी पर सवाल कैसे बनते हैं छोटे छोटे, बहुत प्यारे प्यारे। तो देखिए आपके सामने एक सवाल हम लेके आ रहे हैं, प्यारे बच्चों ध्यान दीजिएगा। क्वेश्चन है कि श्याम पांच किमी पूर्व की ओर चलता है और फिर वह बाएं मुड़कर छह किमी चलता है, फिर वह दाएं मुड़कर नौ किमी चलता है, अंत में दाएं मुड़कर छह किमी चलता है। तो शुरुआती बिंदु से कितनी दूरी पर है? यहां देखो दूरी पूछ रहा है, तो पहले तो आप दिशाओं के अनुरूप दूरी बनाएंगे डायग्राम। श्याम पूर्व की ओर पांच किमी चलता है, ऐसे जैसे आप प्यारे बच्चों बचपन में मोटरसाइकिल चलाते थे ना, एकदम वैसे दिशा को चलाइए। पांच किलोमीटर चला, अब बाएं मुड़ेगा कहाँ? ऊपर, तो ऊपर मुड़कर छह किमी चला, फिर दाएं मुड़ेगा कहाँ? दाएं मुड़ना है तो इधर दाएं मुड़ गया और नौ किमी चला, और नौ किमी चलने के बाद फिर दाएं मुड़ा और दाएं मुड़कर कितना चला, तो अंत में दाएं मुड़कर छह किमी चलता है। अब पूछा गया कि वह अपने शुरुआती बिंदु से कितनी दूरी पर है, इनिशियल पॉइंट से कितनी दूरी पर है, यानी आपसे ये दूरी पूछ रहा है। ये इसका एंड पॉइंट है, ये इसका एंड पॉइंट है और ये इसका स्टार्ट पॉइंट है, जो कि दूरी हो जाएगी पांच प्लस नौ। क्योंकि प्यारे बच्चों ये नौ है तो ये भी नौ एक रेक्टेंगल के कारण, और नौ पांच कितने किलोमीटर की दूरी आ जाएगी, तो चौदह किलोमीटर की सीधी दूरी आ जाएगी। इसी तरह से आते हैं एक आध क्वेश्चन और देखते हैं। इसमें देखिए दिशा परिवर्तन का क्वेश्चन पूछा गया है और दिशा के आधार पर दूरी पूछ रहा है। पांच किमी चलने के बाद मैं दाईं ओर मुड़ा, पांच किमी चलने के बाद मैं दाईं ओर मुड़ा, तीन किमी गया, इसके बाद बाईं ओर मुड़ा, आठ किमी गया, अंत में दक्षिण में जा रहा था, तो मैंने किस दिशा में चलना प्रारंभ किया था। प्यारे बच्चों अब दिशाओं को बदलना भी आपको आना चाहिए। दिशा आपने सीख लिया, ऊपर उत्तर, दाएं पूरब, लेकिन आप स्थिर न रहिए, आप हमेशा ध्यान दीजिए कि आपके मुंह के सामने उत्तर होगा और आपके दाएं हाथ पर पूरब होगा, और इससे आप दिशाओं को आराम से बदल लेंगे, क्योंकि यही तो सर ने शुरू में बताया था दिशाओं के ज्ञान के समय। तो कहा कि पांच किमी चलने के बाद मैं दाईं ओर मुड़ा और तीन किमी गया, फिर इसके बाद मैं बाईं ओर मुड़ा और आठ किमी चला। तो अब इस व्यक्ति को आप कहीं भी निकाल दीजिए, पांच किमी चलने के बाद यह आदमी दाईं ओर मुड़ा और तीन किमी चला, इसके बाद वह बाईं ओर मुड़ा, बाईं ओर मुड़ा और आठ किमी चला, आठ किमी चला, अंत में वो दक्षिण में जा रहा था तो मैंने दिशा में आरंभ किया था, लास्ट में वो दक्षिण में जा रहा था। पांच किमी चलने के बाद देखिए यहां से ये राइट लिया है, राइट मतलब नीचे, और मुड़ा और तीन किमी गया, इसके बाद वो लेफ्ट लिया है और वो आठ किमी चला। यानी कि अगर वो दक्षिण में जा रहा है, ये साउथ है प्यारे बच्चों, तो शुरुआत में भी उसने दो दूरी चलनी चालू की थी। अगर ये Direction इसके हिसाब से साउथ है तो ये Direction इसके हिसाब से भी साउथ दूरी ही होगी, है ना। यानी यहाँ पे सही आंसर क्या बन जाएगा, साउथ हमारा बिल्कुल करेक्ट आंसर बन जाएगा। ठीक है बेटा, उम्मीद है कि आप सभी को यह सेशन पसंद आएगा, बेहतर लगेगा। आइए एक क्वेश्चन और लेकर देखते हैं, इस पर एक आध प्रश्न और समझने का प्रयास करते हैं। देखिए क्वेश्चन कह रहा है कि मैं पच्चीस किमी, अब दूरी के सवाल को ले लिया हमने, एक दूरी एक दिशा, एक दूरी और दिशा।
मयंक 25 दक्षिण चलता है, दाहिनी ओर घूमकर 20 किमी चलता है, फिर बाईं ओर घूमकर 30 किमी चलता है, पुनः बाईं ओर घूमकर 20 किमी चलता है। वह अपने प्रारंभिक दूरी से कितनी दूरी पर है? मनीष मयंक दक्षिण में 25 किमी चलता है, 25 मीटर चला वो दक्षिण में, 25 मीटर चलने के बाद वह दक्षिण की ओर चलता है, फिर दाहिनी ओर मुड़कर 20 मीटर चलता है, दाहिनी ओर मुड़कर 20 मीटर चलता है, फिर बाईं ओर मुड़कर 30 मीटर चलता है, बाईं ओर मुड़कर 30 मीटर चलता है और फिर बाईं ओर मुड़कर 20 मीटर चलता है। अब हमसे पूछ रहा है कि मनीष अपने आरंभिक बिंदु से कितनी दूरी पर है, तो हमने देखो उस वाली रेखा को सीधा जोड़ा था, इस वाली रेखा को इस तरह खड़े खड़े जोड़ेंगे और यहां पर 25 में 30 जोड़ेंगे तो 25 और 30 मिलाकर पाएंगे 55 मीटर की दूरी पर है। अब 55 मीटर की दूरी कौन से ऑप्शन में है प्यारे बच्चों? तो ए ऑप्शन आपके लिए परफेक्टली करेक्ट आंसर बन जाएगा। तो उम्मीद है कि ये सेशन आपको समझ में आ रहा होगा। अब इस सेशन में हमारा प्रयास रहेगा, ये तो मैंने बेसिक आपको आज Direction के बारे में थोड़ा सिखा दिया, दिशा दूरी समझा दिया और याद करा दिया कि ऊपर क्या, उत्तर, नीचे क्या, दक्षिण, दाएं हाथ पर, पूरब, बाएं हाथ पर, पश्चिम। ये बढ़िया से आपने कंसेप्ट सीखा, उस पर थोड़े से बेसिक क्वेश्चन को सॉल्व किया और ऐसे ही प्रयास रहेगा जैसे ही आज आपने बेसिक Direction और Distance को सीखा। जबरदस्त ट्रिक सेशन फॉर्मेशन लेकर 5 मिनट की वीडियो में मैं लेके आ रहा हूं सभी के लिए। आप लोग जम कर लपटिया जाइए, लग जाइए, इस वीडियो को अपना प्यार दीजिए, खूब शेयर करिए और अनअकैडमी के इंद्रधनुष प्लेटफॉर्म को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इस चैनल पर मेरी रोज पर डे लाइव क्लासेस आती है, उनको जरूर देखिएगा। मिलते हैं फिर किसी और वीडियो में, चलते चलते तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।